का मुख्यमंत्री कौन, वसुंधरा राजे सिंधिया या फिर बाबा बालकनाथ? इसको लेकर के लगातार असमंजस खड़ा हुआ है। लेकिन अब बाबा बालकनाथ के लिए मुख्यमंत्री पद ऐसा माना जा रहा है कि बिल्कुल पक्का हो चुका है। हालांकि अलग-अलग अटकलें भी चल रही हैं, लेकिन उन अटकलों से दूर हम आ चुके हैं एक ऐसे गांव में जहां पर बाबा बालकनाथ का बचपन, कहते हैं शुरुआती बचपन जो है वो बीता और उनका पैतृक गांव जो है वही हम आ चुके हैं। और इस गांव की हरियाली आपको पहले हम दिखाते हैं। इस हरियाली के बीच में बाबा बालकनाथ रहते हैं, रहते थे और उसके बाद जब उन्होंने अपना घर बार त्याग दिया तो लंबे समय के लिए वो एक तरह से यहाँ से चले गए और मठ को ज्वाइन कर लिया। मठ में लंबे समय तक वो रहे और आठवें महंत बने। लेकिन बाबा बालकनाथ का आशीर्वाद रहा, ख़ासतौर पे इन बुजुर्गों का आशीर्वाद रहा। ये हैं बाबा बालकनाथ के दादाजी हैं। बाबा बालकनाथ के दादाजी हमारे साथ हैं, उनके अंकल जो हैं वो हमारे साथ जुड़ेंगे। यहाँ पे आप देखिए तमाम लोग जो हैं वो जुड़े हुए हैं, गांव के लोग हैं। तो इनसे भी हम समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर बाबा बालकनाथ, जो देखिए तस्वीरों में फ़ोटो आप देख रहे हैं, तस्वीरों में ये फोटो साफ तौर पे दर्शाती है कि अब जो चर्चाएं हैं खास तौर पे वो कितनी गर्म होने लगी हैं। इस गांव में भी खुशी का माहौल है कि बाबा बालकनाथ जो है मुख्यमंत्री के तौर पे आने वाले हैं, क्योंकि वो योगी बन चुके हैं, एक तरह से योगी हैं। और अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो योगी आदित्यनाथ और बाबा बालकनाथ को अगर एक साथ रखा जाए तो उनमें ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं होगा। दादाजी से हम बातचीत करते हैं। दादाजी, आपका नाम क्या है?
सुमना फूलचंद जी।
अच्छा, आप क्या लगते हैं उनके? दादाजी हैं।
उनके दादाजी लगते हैं।
अच्छा, तो कैसा लग रहा है जब ये चर्चाएं हो रही हैं कि आपका पोता जो है वो मुख्यमंत्री का दावेदार है राजस्थान के लिए?
बहुत खुशी का मौका नज़र आ रहा है सर, बहुत बढ़िया नज़र आ रहा है।
जी,
हम पूरे गांववासी और सब हमारे भाई बंधु सब खुशी, बहुत ही खुशी के मतलब मना रहे हैं।
अच्छा, तो प्रार्थनाएं भी चल रही होंगी कि उनका नाम चले कम से कम।
हाँ जी हाँ। प्रार्थना हाँ जी हाँ, प्रार्थनाएं हवन भी हो रहे हैं और उनके नाम से मतलब प्रार्थनाएं भी की जा रही हैं।
हाँ हाँ।
हाँ जी, बहुत बढ़िया।
अच्छा, मैं ये समझना चाहूँगा कि उनका जो शुरुआती बचपन था, आपने तो अपने गोद में खिलाया होगा, कैसा रहा, थोड़ा सा बताइए उनके बारे
जी। जी जी। बचपन उनका मतलब छोटा बचपन से तो मतलब भाई हमारी खेल बचपन तो खेल ही था हमारे अंदर।
में। हाँ,
बाकी वो जो उम्र पाँच साल में गए थे, पाँच या छः साल में, तब वो उनकी दादी जी के साथ में अपने नीमराणा महाराज खेतानाथ जी का आश्रम है, तो उनको गुरु उपाधि है हमारी।
हाँ, हाँ, हाँ,
तो उनके यहाँ गया जो बाबा महाराज जी खेतानाथ जी ने उनको अपना शिष्य के नाम से मतलब पहचाना था कि भाई ये हमारा शिष्य एक होगा। तो फिर ये उन्हीं को अर्पण किया था महाराज खेतानाथ जी को, उनको चढ़ा दिया था ये नीमराणा में। नीमराणा में पाँच साल छः साल की उम्र से फिर इनका वहाँ शिक्षा दीक्षा के लिए स्थल भोर रोहतक भेज दिया था इनको। फिर यहाँ उन्होंने वहाँ ही शिक्षा दीक्षा लिया और, और गुरु की उपाधि महंत चांदनाथ से हुई फिर स्थल भोर में। तो उनको अपना गुरु मानते हैं। अब ये वहाँ के मठाधीश हैं स्थल भोर के, आठवें महंत।
आठवें महंत।
हाँ जी।
अच्छा दादाजी ये बताइए कि आप दादा हैं, जब कहते हैं कि बचपन में बच्चा घर के अंदर रहे, आपके हाथ से खेले बैठ कूदे, वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहता है, लेकिन बचपन से ही उन्होंने स्ट्रगल करना शुरू कर दिया।
जी। जी। बचपन से उनका तो दिमाग में वो तो बच्चे थे सब, लेकिन जो अपने महाराज जी खेतानाथ जी थे ना, वो तो अंतर्ध्यानी बड़े तपस्वी साधु थे। उन्हीं की मतलब आशीर्वाद समझो उनकी तरफ से मतलब वो घर की मतलब सब यहाँ का जो सामाजिक जो बात थी ना, इनको भूल करके वो उसी आश्रम की तरफ उनका ध्यान गया था बचपन से ही, और वो वहाँ मतलब आश्रम के लिए चले गए थे।
तो शुरुआती दिनों में ही आध्यात्म से वो जुड़े रहे क्या? क्या उनका लगाव आध्यात्म की तरफ था?
नहीं, वो बचपन से मैं बताता हूँ कि वहाँ अपनी दादी माँ के साथ वहाँ जाया करते आश्रम में, वहाँ खेलते कूदते, वो तो बचपन था ना। तो महाराज जी उनको देखता था खेतानाथ जी, और उनका एक मास्टर था शिष्य, उसको पूछते थे भाई उमराव सिंह इन बच्चों में दो भाई थे, छोटा तो यहाँ पर है, बोले इन बच्चों में आप देखो कौन सा बढ़िया लगता है। तो वो ये छोटे वाले का जो शरीर था ये मोटा और ताज़ा था, ये दुबले पतले थे। मास्टर बोला कि साहब ये छोटे वाला हमको तो पसंद है। बोले तेरे को मालूम नहीं यार, ये बोले बड़े वाला है ना, इसको लेंगे हम तो, और किसी को मालूम नहीं कि क्या बात हो रही है।
अच्छा।
ये उन्हीं की बातें हैं सिर्फ महाराज जी खेतानाथ जी।
तो शिक्षा दीक्षा होने के बाद जो है आ, सामाजिक कार्यों में लगे रहे वो।
हाँ, मतलब ये राजनीति में तो अपने आए हैं इसके एमपी के चुनाव में।
राजनीति में आए 2019 में। हाँ, 2019 में।
चांदनाथ जी भी मतलब वो भी राजनीति में थे, चांदनाथ जी वो भी यहाँ बहरोड से अपने विधायक रहे और अलवर क्षेत्र से एमपी रह, रह के गए थे महंत
हाँ, उससे पहले तो सब सामाजिक कार्य में रहे।
जी जी। तो उससे पहले तो ये अपना सामाजिक कार्य के वहाँ भाई महंत का देखभाल, वहाँ मठ की देखभाल करते।
मठ की देखभाल करते थे।
हाँ, मठ की देखभाल में थे।
हाँ। अच्छा, जब हम बात करते हैं जब हम बात करते हैं योगी आदित्यनाथ की, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, और जब हम बात करते हैं बालक नाथ जी की, योगी ये भी हैं, तो दोनों में आप समानताएं क्या लगती हैं आपको?
जी जी, जी जी जी, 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 इनके समानता तो ये है कि <clears throat> वो इनसे भाई उम्र में तो बड़े हैं और वो भाई राजनीति में भी इनसे पहले सक्रिय हैं आदित्यनाथ जी।
बड़े हो, बड़ा भाई मानते हैं।
हाँ, लेकिन अपना आपस में इनका गुरु भाई मानते हैं। गुरु भाई तो नहीं मानेंगे, वो तो थे अपने शिष्य उसके ना अबे अवैधनाथ जी के शिष्य, और ये हैं चांदनाथ जी के शिष्य, लेकिन इनका जुड़ाव मतलब बहुत गहरा है। और वो जो गद्दी है अपने गोरखनाथ आश्रम गोरखपुर, वो भी इसके नीचे आती है, अस्थल भौर मठ के नीचे ही। हाँ, तो ये आपस में
तो दादाजी की ख्वाहिश क्या है, अगर बेटा मुख्यमंत्री बन जाता है, पोता मुख्यमंत्री बन जाता है, पोता पोता मुख्यमंत्री बन,
अब तो पोता पोता नहीं पोता तो मतलब बोलो साहब, अब तो मतलब हम तो उपाधि थी, मैं हम तो मैं तो उनका चेर चरण छूता हूँ और आदेश प्रणाम करता हूँ। ये पोता दादा की उपाधि तो मतलब मतलब वैसे आप करो तो
हाँ।
हाँ। अब तो मैं तो उनको शीश नमन करता हूँ।
नहीं, पहली ख्वाहिश क्या होगी दादाजी की, क्या कहेंगे आप?
तो मैं ख्वाहिश तो ये है कि मैं अपनी तरफ से तो मतलब उनको आशीर्वाद दूंगा और भाई हो सकता है उनके बारे में भाई यहाँ हमारे गांव वासियों को मिष्ठान या भोजन पानी भी कराने की मेरी इच्छा होगी, ये सभी क्षेत्रवासियों के प्रसाद के वितरण के लिए।
मतलब आप जो है भोजन पानी कराएंगे पूरे गांव वालों को जब अनाउंसमेंट हो जाएगा।
हाँ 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 जी जी जी।
तो और कुछ कहना चाहेंगे योग मोदी जी का अगर फैसला होता है मोदी जी के लिए?
फैसला मोदी जी का होता है, मोदी जी को बढ़िया मतलब ये भाई कर्मठ नेता मिलेगा और जैसे मोदी के विचार है वैसे उनके विचारों के अनुसार चलेगा। और ये इनकी जो इस पर अपने ये जैसे ये गुंडागर्दी के तत्व हैं, इनसे बरखिलाफ हैं, इनको इनको तो दूर भगाने की कोशिश कर रही है, इनके ऐसे विचार हैं। और इन्होंने बताया भी है कि भाई यहाँ से जो बदमाश और शैतान है राजस्थान को छोड़ देना और पलायन कर जाना यहाँ से।
अच्छा, क्यों उनको मुख्यमंत्री पद क्यों मिलना चाहिए, आप क्या मानते हैं, क्या खूबियां हैं इनके अंदर?
नहीं, वो विचार उनके बढ़िया है जी, राजनीति में देश की सेवा, जनता की सेवा और मतलब निष्ठा के साथ, और ना कोई उनको भाई अपनी ख्वाहिश, खाली उनको सेवा की भावना, जनता की सेवा भाई। और गृहस्थी लोग तो ये जो चुनाव चुनाव लड़ रहे हैं ये तो अपने घर की तरफ भी कुछ देखते हैं, वो तो खाली जनता के लिए आ रहे हैं, राजनीति में आए तो जनता की सेवा में आए।
गृहस्थ के गृहस्थ जीवन से अलग हैं और योगी जी भी गृहस्थ जीवन से अलग है।
अलग आए,
योगी आदित्यनाथ की बात करें,
हाँ वो भी अलग आएंगे। तो, तो इनको तो इनको तो भाई लगाव है तो पूरी जनता से है ना, तो इनका कोई घर है ना कोई इनका बाप है ना कोई भाई वो नाम से तो है, लेकिन पूरी जनता इनकी तो मतलब वो परिवार है।
और भी सदस्य हैं परिवार के, ये यहाँ पे देखिए आप, चाचा ताऊ सब लोग हैं यहाँ पे, और पीछे एक फोटो है वो जो है, ये फोटो आप देखिए, मुस्कुराता हुआ चेहरा, और इस मुस्कुराते हुए चेहरे पे थोड़ा सा आप देखिए बाकायदा वही वेशभूषा जिस तरह से योगी जी की वेश वेशभूषा रहती है, वैसे ही ये वेशभूषा जो है उन्होंने धारण की हुई है। यही वजह है कि बहुत ही सिमिलैरिटीज़ जो हैं वो देखी जाती हैं योगी आदित्यनाथ में और बाबा बालकनाथ में। दोनों ही योगी हैं, आठवें महंत हैं। लेकिन ताऊ जी आप ये बताइए कि आपका तो बच्चा है, बच्चे हैं एक तरह से, तो कैसा मा
अब बच्चा तो कैसे वैसे तो सांसारिक हिसाब से देखें जो तो बच्चा है, लेकिन हम ही बच्चे हैं उनके। अब तो आज की तारीख में तो हम ही बच्चे हैं। ऐसा है, <clears throat> यदि महंत जी को मुख्यमंत्री बनाया जाता है तो यूपी से भी बढ़िया वातावरण यहाँ राजस्थान का हो जाएगा। जिस प्रकार से योगी जी ने मतलब वो किया है, उससे भी बेहतर पाँच साल के अरसे में ये हो जाएगा हाँ राजस्थान भी कोई स्टेट है। दूसरा, इनका कोई लगाव नहीं है, और तो ये नेता आते हैं अपना घर बनाते हैं, इनका तो घर है, और इन इनकी कोई मतलब वो चॉइस नहीं है कि मैं धन जोड़ना है, केवल पब्लिक की सेवा करने के लिए इनने संन्यास लिया था।
सेवा
और वो सन्यासी का दायित्व भी ये होता है कि भाई पूरी पब्लिक अपनी है और उनकी जितनी हो सके उतनी अपनी सेवा करें।
पहले पहले के मुकाबले में आप कह रहे हैं कि बदलाव हो जाएगा, तो क्या पहले क्या दिक्कत थी कांग्रेस की सरकार?
पहले तो कांग्रेस के में तो रोजाना की बलात्कार हुआ करते, स्त्रियों का जीना हराम हो रहा था, चोरी हुआ करती, डकैती हुआ करती थी, काट मार गुंडागिर्दी चल रही थी।
काट मार धाड़
यहाँ मतलब राजस्थान में तो आप इतिहास उठा कर देखो, पाँच साल में औरत का तो निकलना है, घर से बाहर निकलना दुर्लभ हो रहा था, है ना।
बहुत ज़्यादा केस है, मर्डर के, मर्डर के बहुत केस।
अच्छा, आपने तो बचपन देखा है, खेलते हुए देखा होगा उनको, और छह साल में हालांकि वो चले गए यहाँ से, तो उस दौरान <clears throat> कैसे थे वो?
हाँ। और बढ़िया थे, हंसमुख थे। उनको तो प्रकृति की देन है, उनके तो लगाव मतलब गृहस्थी से सर्व से नहीं था, क्यों उनका तो पहले से किसी ने मोटिवेट थोड़ी किया था, उनके तो खुद के लालसा थी और ईश्वर मतलब उनको मोटिवेट कर रहा था।
आप बताइए ताऊ जी कि कैसा लग रहा है, क्या फील आ रहा है? मतलब
बढ़िया लग रहे से देश की सेवा करेगा, राजस्थान की सेवा करेगा, देश की सेवा करेगा। ये बात नहीं कि हंसमुख ये चेहरे के रहने वाला है। शुरू से बच्चापन में भी ये एकदम ये, ये सारी तरह हंसमुख ये बोल्ड था, खेले था हमारे सामने। हम तो दादा वैसे तो ना, वो हमारा दादा है न, वैसे हम दादा लगते थे। हाँ, अब तो ये मतलब
कुछ फोटो आप अपने हाथ में लिए हुए, ये किनकी फोटो है? ये एकनाथ जी की, खेतनाथ जी की फोटो है।
ये ये खेतानाथ जी की है। हाँ जी, हाँ जी,
अच्छा, इन्होंने ही, खेतनाथ जी ने ही उनको चुना था।
ये उनको चुना था। हाँ हाँ, मठ पर उन्होंने चांदनाथ जी को अर्पण कर दिया।
हाँ, मठ में जाने के लिए। अच्छा, हाँ हाँ, चांदनाथ जी के पास चले गए।
ये मांगा होगा, चांदनाथ जी ने मांगा होगा कि भाई एक बच्चा ला के दो हमें ये, ये इसकी गद्दी के लिए, तो हो सकता है खेतानाथ जी से पहले मांगा हुआ होगा, तो उन्होंने चांदनाथ जी को चढ़ा दिया है। चांदनाथ जी ने ये पढ़ाया लिखाया, सेवा जो भी की बचपन की चांदनाथ जी ने की है, और वो वहाँ, वहाँ के उत्तराधिकारी है, चांदनाथ जी के चेले हैं ये माओ जी। और ये देश की सेवा की भावना है, जैसे कि इनका विचार आदित्यनाथ जी का विचार है, जो ही इनका विचार है।
तो कोहराना गांव में हम इस समय मौजूद हैं।
देश।
कोहराना गांव ये वही गांव है जहां पर एकनाथ, जहां पर बालकनाथ जी का जो है बचपन जो है एक तरह से बीता। हालांकि जन्म जो है वो यहाँ पे हुआ, लेकिन बचपन से ही वो मठ चले गए और वहाँ पर जा कर के ज्ञान लेने लगे और वहाँ से ही लगातार आपको बताएं लंबे समय तक उन्होंने वहाँ पर शिक्षा भी ली और ख़ासतौर पे समाज सेवा भी की। अब वो पद मिलने जा रहा है उनको जो राजस्थान में ख़ासतौर पे इस तमाम इलाकों में एक पहचान बनने वाला है। माना जा रहा है कि मुख्यमंत्री पद उनको मिलने वाला है। खुशी का माहौल है और खुशी के माहौल में आप देखिए ये तस्वीरें भी अब जो है घर से बाहर आ गई हैं और यहाँ पर गांव में चर्चाएं भी तेज़ हो चुकी हैं और जैसे ही अनाउंसमेंट होगा उसके बाद बड़ा जश्न जो है इस गांव में भी बनाया जाएगा। यहाँ पर बुजुर्ग लोग चाहते हैं कि उनको मुख्यमंत्री पद दिया जाए। जैसे उत्तर प्रदेश में क्राइम खत्म हुआ है वैसे ही राजस्थान में क्राइम खत्म करने की का बीड़ा जो है वो बालकनाथ जी को दिया जाए ताकि उसी तरीके से इस यहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर जो है बेहतर किया जा सके। देखना ये होगा कि आला कमान का फैसला आखिर क्या होता है। वीडियो जर्नलिस्ट जयराम के साथ सैयद आमिर हुसैन, न्यूज़ नेशन, कोहराना।